आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कोवेलेंट क्रिस्टल्स, और जो कोवेलेंट क्रिस्टल्स को हम डिस्कस करेंगे वो कोवेलेंट बॉन्ड के हेल्प से, क्योंकि जो कोवेलेंट क्रिस्टल है पूरा का पूरा इस पर डिपेंडेंट है। <laughs> बहुत ही सिंपल है। आपने कोवेलेंट जो बॉन्ड होगा वो टेंथ इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा, इसको हम अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे, वो अपने आप डिस्कस हो जाएगा, ये समझो आप, ठीक। तो जैसे कि अगर मैं कोवेलेंट जो क्रिस्टल होते हैं अगर उसको डिस्कस करने की कोशिश करूँ तो जैसे कोवेलेंट बॉन्ड से जो भी हमारा जो भी क्रिस्टल बनता है वो हमारा कोवेलेंट क्रिस्टल के अंडर में आता है। अब कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है, यही तो बात है। तो देखो कोवेलेंट बॉन्ड, जैसे कि आपके पास अगर कोई कोई भी सबस्टेंसेज है, मान लेते हैं ये सबस्टेंसेज है, अब जाहिर सी बात है ये एटम से मिलके बने होंगे, ठीक, ये एटम से मिलके बने हैं। अब ये एटम क्या करेंगे, एटम क्या कर सकते हैं, स्टेबिलिटी को गेन करने के लिए ये क्या कर सकते हैं, अपने इलेक्ट्रॉन्स को, वैलेंस इलेक्ट्रॉन को शेयर कर सकते हैं, ठीक। अपने वैलेंस इलेक्ट्रॉन को क्या करेंगे, एक दूसरे से शेयर करेंगे और स्टेबिलिटी को क्या कर, स्टेबल हो जाएंगे, ठीक। तो ये जो कोवेलेंट बॉन्ड के जो प्रोसेस से जो भी क्रिस्टल बनता है वो हमारा कोवेलेंट क्रिस्टल कहलाता है। सिंपल सा बात, कोवेलेंट बॉन्ड के कोवेलेंट बॉन्ड के जो प्रोसेस होता है, जो प्रोसेस होता है शेयरिंग ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन का जो प्रोसेस होता है, उससे जो भी हमारा क्रिस्टल बनेगा वो हमारा कोवेलेंट क्रिस्टल कहलाएगा। अब हम कोवेलेंट बॉन्ड को अच्छे तरीके से डिस्कस करते हैं, ठीक है ना। क्या अब हम अपना आपने तो समझ लिया, ये तो हमारा एक एग्जाम्पल था। अब जैसे शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन को और अच्छे तरीके से समझने के लिए आप ले लो, ये क्लोरीन ले लो, ठीक ना, एक अच्छा सा एक प्यारा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं। ये हमारा क्लोरीन हो गया, ठीक। अब यहाँ पर क्लोरीन क्या होगा, क्लोरीन आप बोल सकते हो कि जो क्लोरीन है वो उसके आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, सेवन होते हैं। एटॉमिक नंबर सेवनटीन होता है, टू एट सेवन हो जाएगा, तो आउटर मोस्ट सेल में सेवन इलेक्ट्रॉन होंगे। इस तरीके से यहाँ पर एक और क्लोरीन, क्योंकि दो है तो यहाँ पे भी ये आउटर मोस्ट सेल में सेवन इलेक्ट्रॉन होंगे यहाँ पे। अब यहाँ पे दोनों के दोनों स्टेबल नहीं है, क्योंकि दोनों के दोनों का ऑक्टेट नहीं कंप्लीट है। अगर ऑक्टेट कंप्लीट हो जाए तो दोनों के दोनों स्टेबल हो जाएंगे, ठीक, बाद में ये रिएक्शन नहीं करेंगे किसी से। लेकिन अब स्टेबल नहीं है, स्टेबल नहीं है तो स्टेबल होने के लिए क्या हो सकता है, ये इसे अगर दे देता है तो बेचारा ये तो रह जाएगा, ये तो स्टेबल अनस्टेबल हो जाएगा बेचारा, फिर घूमते फिरते रहेगा। तो स्टेबल करने के लिए ये बोलेगा कि भाई ऐसा कर, मैं तेरे एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेता हूँ। तो बोलेगा तू शेयर करेगा तो मैं भी शेयर कर लेता हूँ, ताकि दोनों कोई स्टे, स्टेबल हो जाए। तो इस तरीके से दोनों कोई स्टेबल हो जाते हैं। तो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन इस तरीके से होता है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ ऑक्सीजन की बात करूँ, ठीक ना, तो ऑक्सीजन की मैं बात करूँ तो ऑक्सीजन में ओ टू एटॉमिक नंबर एट, और अगर हम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करें टू सिक्स, यानी आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं हमारे, सिक्स हैं। तो यहाँ पे आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, सिक्स होंगे। तो इस तरीके से अरेंज कर देंगे। यहाँ पर क्या होगा, सिक्स ही इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक ना, तो ये भी हम अरेंज कर देंगे, ठीक। अब यहाँ पे टू दो दो चार दो छः दो छः, अब इसको छः है, ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए एट इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो दो चाहिए, दो की ज़रूरत है क्योंकि छः ही, दो चाहिए, तो ये बोलेगा कि भाई मैं तेरे साथ शेयरिंग करना चाहता हूँ, ठीक, तो ये शेयर कर लेगा। अब इसे भी क्या, अभी दो दो चार दो छः ही है, तो ये बोलेगा कि तू शेयर करेगा तो भाई मैं भी शेयर कर लेता हूँ, इससे दोनों को ही स्टेबल हो जाएंगे आराम से, ठीक। तो इस तरीके से शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक ना। और <clears throat> शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन ही क्या कहलाता है हमारा, शेयरिंग ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या कहलाता है हमारा, कोवेलेंट बॉन्ड कहलाता है। अब देखो कोवेलेंट बॉन्ड दो टाइप्स के होते हैं, ठीक ना। टाइप्स ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड के बारे में बात करते हैं, टाइप्स ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड। तो टाइप्स ऑफ जो कोवेलेंट बॉन्ड होते हैं वो इस तरीके से, देखो पहला जो होता है, पहला होता है non polar, non polar covalent bond होता है, ठीक। और जो दूसरा होता है, दूसरा होता है पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। तो अगर हम पहले वाले को आगे डिस्कस करते हैं कि अगर नॉन पोलर कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है, तो देखो नॉन पोलर कोवेलेंट बॉन्ड में केवल सेम सेम एटम के बीच में ही शेयरिंग होता है, सेम सेम एटम के बीच में ही शेयरिंग होता है, तो ये क्या कहलाता है, नॉन पोलर कोवेलेंट बॉन्ड कहलाता है। और जो इलेक्ट्रोनेगेटिव, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है वो दोनों एटम की सेम होती है, यानी से, जो इक्वली शेयरिंग आप बोल सकते हो। जैसे कि अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या चाहिए, अगर सेम रहेगी दोनों की, अब जैसे कि इलेक्ट्रोनेगेटिव क्या होता है, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होता है, तो capacity of pulling the electron आप बोल सकते हो, ठीक ना। कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होता है, capacity of pulling the electron, electron की खींचने की कैपेसिटी। तो ये नॉन पोलर कोवेलेंट में जो भी एटम होते हैं उन दोनों की, उन दोनों एटम्स की क्या होती है, जो capacity of pulling the electron यानी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम होती है, यानी इक्वली शेयर करते हैं इलेक्ट्रॉन्स को, ठीक ना। ना तुम्हारे तरफ अधिक होगा भैया, ना हमारे तरफ, दोनों बीच में रहेंगे, इक्वली शेयरिंग करेंगे, ठीक ना। इस तरीके का होता है। जैसे कि अभी हमने जो भी इलेक्ट्रॉन एग्जाम्पल है, यहाँ पे हाइड्रोजन का जैसे एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। हाइड्रोजन भी क्या है, ये सेम एटम के बीच में ही होगा क्योंकि सेम सेम हो, ठीक ना। तो इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन, इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन, ये बोलेगा कि भैया हम भी शेयर कर लेते हैं। और ये याद रखना कि हाइड्रोजन है, एक्सेप्शनल केस होता है कि ये दो ही, दो ही एटम पे, मतलब दो ही इलेक्ट्रॉन से ही क्या हो जाते हैं, स्टेबल हो जाते हैं। तो ये शेयर कर लेगा और ये भी शेयर कर लेगा, तो इस तरीके से, तो सेम सेम एटम है, ठीक ना, और शेयरिंग कर रहे हैं, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक ना। इसके आउटर मोस्ट सेल में भी एक ही होता है, इसके आउटर मोस्ट सेल में एक, एक ही होता है, लेकिन दो इलेक्ट्रॉन पे क्या होते हैं, ये स्टेबल हो जाते हैं, तो एक एक शेयर कर लेंगे। अब ये शेयरिंग इस तरीके से कर लिया तो इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन हो गए, ये भी कर लिया तो इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन हो गए, आराम से स्टेबल हो गए। अब यहाँ पे बॉन्ड भी बनता है, ये एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहे हैं तो सिंगल बॉन्ड बनेगा, और यही क्या कहलाता है, सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड कहलाता है, सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड, आप बोल सकते हो कोवेलेंट बॉन्ड है, कोवेलेंट है, ठीक ना। अब यहाँ पे एक और एग्जांपल अगर मैं लूँ, जैसे ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का यहाँ पे इसी से ले लेता हूँ। ऑक्सीजन में दो दो इलेक्ट्रॉन क्या चाहिए शेयरिंग हुआ था, तो दो दो इलेक्ट्रॉन तो डबल बॉन्ड हो जाता है यहाँ पे, ठीक। और ये भी क्या चाहिए, ये नॉन पोलर कोवेलेंट बॉन्ड का भी एग्जाम्पल है, है क्योंकि सेम एटम है, ठीक ना, सेम एटम है। और जो ये जो बॉन्ड बन रहे हैं, यानी जो बीच में बॉन्ड बन रहे हैं, यानी यानी जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो क्या होते हैं, इक्वली शेयरिंग होते हैं, ठीक ना। ना भैया तुम्हारे तरफ अधिक, ना तुम्हारे तरफ, बीच में रहेंगे, दोनों को इक्वली शेयरिंग करेंगे, ठीक ना। इस तरीके का ये शेयरिंग करते हैं, तो ये नॉन पोलर कोवेलेंट का एग्जाम्पल है। यहाँ पे ये दो दो इलेक्ट्रॉन शेयरिंग कर रहे हैं, दो दो इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पे ये डबल बॉन्ड बनाते हैं, ठीक ना। और ये डबल बॉन्ड, तो ये आप बोल सकते हो कि डबल कोवेलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन कर रहे हैं, ठीक ना, इस तरीके से। अब नाइट्रोजन का, नाइट्रोजन का सेवन होता है एटॉमिक नंबर सेवन होता है, एटॉमिक नंबर टू फाइव हो जाएगा, यानी आउटर मोस्ट में क्या चाहिए, फाइव एफ इलेक्ट्रॉन होता है, इस तरीके से, ठीक, फाइव एफ इलेक्ट्रॉन होते हैं। ये भी क्या बोलेगा, अब देखो इसको भी एट होने के लिए, इसमें फाइव है, एट होने के लिए थ्री इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, तो क्या बोलेगा भैया चलो शेयरिंग कर लेते हैं, दोनों को शेयरिंग कर लेंगे आराम से, और शेयरिंग करने के बाद क्या बना लेंगे, अपना अपना कंबाइन हो जाएंगे, ठीक ना, बना लेने लेंगे मतलब कंबाइन हो जाएंगे दोनों, और कंबाइन होके अब देखो तीन तीन इलेक्ट्रॉन शेयरिंग क्या है, तो ये थ्री बॉन्ड होंगे, ठीक। और यहाँ पे ये क्या कहलाएगा, ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड कहलाएगा, ठीक, ये ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड। और इसका यूज भी है अभी जो क्या, जो कोवेलेंट बॉन्ड हम स्टडी कर रहे हैं अभी, इस जो ये हमारा जो चैप्टर है, ठीक ना, पूरा का पूरा जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर चैप्टर है उसमें बहुत ज़्यादा यूज है, इसीलिए ये बेसिक सा हम स्टडी कर ले रहे हैं, ठीक ना। अब ये हो गया हमारा। अब देखो जो दूसरा टाइप है, वो जो दूसरा टाइप है वो क्या कहलाता है, पोलर, पोलर कोवेलेंट बॉन्ड कहलाता है। तो को पोलर जो कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है, देखो पोलर कोवेलेंट बॉन्ड में, पोलर कोवेलेंट बॉन्ड इसमें पहली बात कि सेम टाइप के एटम्स नहीं होंगे, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के एटम होंगे, आप बोल सकते हो डिसिमिलर एटम होंगे, सिमिलर एटम्स होंगे। इसमें क्या थे, सिमिलर एटम थे, जो नॉन पोलर था उसमें सिमिलर एटम थे, इसमें डिसिमिलर एटम होंगे, इस नॉन पोलर में सिमिलर थे और पोलर में क्या होंगे, डिसिमिलर एटम्स होंगे, मतलब सेम टाइप के नहीं होंगे। और जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है वो किसी की अधिक होती है तो किसी की कम, इसलिए इक्वली शेयरिंग नहीं कर पाते, ये इक्वली शेयरिंग नहीं कर पाते हम, ये इक्वली शेयरिंग नहीं होता इसमें, इक्वली शेयरिंग नहीं होता है, ठीक। जैसे कि एक एग्जांपल के तौर पे हम ले ले सकते हैं कि जो एच सी एल होता है, ठीक, अब एच सी एल अभी हमने बताया था कि क्लोरीन की कितनी होती है, सेवन होती है आउटर मोस्ट सेल में, तो सेवन और इसमें क्या होगा, एक ही होगा, सेवन है, और यहाँ पे हाइड्रोजन के पास एक ही होता है, ठीक। तो इस तरीके से बोलेगा क्या भाई तू भी क्या कर ले, शेयर कर ले, और ये भी बोलेगा तू भी शेयर कर ले। क्यों शेयर कर ले, क्योंकि हाइड्रोजन को दो चाहिए स्टेबल होने के लिए, तो दो हो गया ये, और इसे एट चाहिए था, तो one two three four five six seven eight, eight हो गया, तो ये भी क्या हो गया, स्टेबल हो गया। लेकिन यहाँ पे जो हम जानते क्या है कि जो क्लोरीन होती है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा होती है। क्लोरीन की क्या होती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाइड्रोजन से ज़्यादा होती है, ठीक ना। तो ये करता क्या है क्लोरीन कि जो शेयर, शेयर्ड जो इलेक्ट्रॉन है इसको क्या करता है, अपनी तरफ खींचना, खींचने का काम करता है, ठीक ना, थोड़ा अपनी तरफ, ठीक, जब्त करने का काम कर देता है कि आओ तुमको खींच लेते हैं। ये अभी भी शेयर्ड है, ये भी अब ये भी अभी भी शेयर्ड है, ठीक ना, ये हाइड्रोजन की तरफ भी है, लेकिन ज़्यादा किधर है, क्लोरीन के पास है। किसके पास है, क्लोरीन के पास। तो ऐसा हो जाने से क्या होता है कि जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है, ऐसे तो सॉरी मतलब ऐसा होने से आपको क्या पता लगेगा कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इसकी अधिक है तभी खींच रहा है, ठीक, पुल कर रहा है, ठीक ना। तो अब ये जब होता है तो क्या होता क्या है कि अगर ये इलेक्ट्रॉन को जो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है अपने तरफ खींच रहा है, ये क्या कर रहा है बेचारा, कम है इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो दे ही देगा, वो क्या करेगा, कितना लड़ेगा, हाथी से चींटी नहीं लड़ सकता, लेकिन चींटी कभी भी भारी भी पड़ जाता है <laughs> ठीक। तो यहाँ पे अब देखो कि यहाँ पे जो ये क्लोरीन है इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा थी, ये खींच रहा था इसको, तो इस पर नेगेटिव चार्ज आ जाता है इस तरीके से, ठीक ना, थोड़ा सा नेगेटिव चार्ज आ जाता है, और ये कंडक्टर भी होते हैं, ठीक ना, और इस पर क्या होता है, ये पॉजिटिव चार्ज आता है थोड़ा सा, ठीक, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा, ठीक। तो थोड़ा थोड़ा ये कंडक्टर की तरह बिहेव भी करते हैं, ठीक ना, तो ये हो जाता है। और अब अगर हम एग्जांपल लें तो और भी, जैसे कि एच बी आर का आप स्ट्रक्चर बना के देख सकते हो, और कौन कौन सा एच टू एस का स्ट्रक्चर बना के देख सकते हो, और एच टू ओ का भी स्ट्रक्चर बना के देख सकते हो। ये भी क्या चीज़ थोड़ा थोड़ा कंडक्टर की तरह बिहेव करते हैं, ठीक ना। अब तो ये पूरा का पूरा क्या था, पोलर कोवेलेंट बॉन्ड्स था इस तरीके से। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। ये हम जो हमारा जो मेन टारगेट था कोवेलेंट क्रिस्टल है, इसके अभी करेक्टरिस्टिक्स को भी हम अगले वीडियो में जानेंगे, ठीक। और ये जो बेसिक था कोवेलेंट बॉन्ड के बारे में आपको समझ में आया होगा, ठीक। तो आज के लिए बस इतना ही।